अच्छा करोगे तो अच्छा पाओगे। एक छोटे से शहर में एक परिवार रहता था। माता पिता अपने माधव नामक पुत्र के साथ सुखपूर्वक रहते थे। माधव एक हंसमुख लड़का था, जिसे तितलियाँ पसंद थीं, और वह उन्हें पकड़ने के इरादे से उनके पीछे दौड़ता था। माधव एक प्राइमरी स्कूल में पढ़ रहा था, और उसका स्कूल और घर एक ही सड़क पर स्थित थे। चूँकि बच्चों के लिए कोई स्कूल बस सेवा नहीं थी, इसलिए उसे पैदल स्कूल जाने में लगभग पंद्रह मिनट लगते थे। हर सुबह माधव के स्कूल जाने के बाद उसकी माँ शहर में चलने वाले एक छोटे से कैफे में अपने पति की मदद करने जाती थी, लेकिन वह हमेशा ये सुनिश्चित करती थी कि माधव के स्कूल से लौटने से पहले वह घर वापस आ जाए। वह एक अच्छी माँ, अच्छी पत्नी और एक अच्छी इंसान थी। वह अच्छे काम करने और दूसरों की मदद करने में विश्वास रखती थी। उसे कपड़ों, चादरों, छतरियों और कई अन्य चीजों पर हाथ से कढ़ाई करना बहुत पसंद था। एक दोपहर जब माधव स्कूल के बाद घर जा रहा था, उसने तितलियों के एक समूह को सड़क पर उड़ते हुए और घास के मैदान में प्रवेश करते देखा। माधव इतना उत्तेजित हो गया कि वह उनके पीछे दौड़ने लगा। तितलियाँ घूम घूम कर उड़ती रहीं और माधव उनका पीछा करता रहा। इस बीच आसमान में बादल छा गए थे। कुछ देर बाद जब माधव ने देखा कि तितलियाँ बादलों में गायब हो गई हैं, तो उसने भागना बंद कर दिया और खुद को एक अजीब जगह पर पाया। जैसे ही उसने दूर तक देखा, उसे कोई सड़क दिखाई नहीं दी। घास के मैदान में कई पगडंडियाँ अलग-अलग दिशाओं में जा रही थीं। आखिरकार उसने उन पगडंडियों में से एक पर चलना शुरू कर दिया, जिसके बारे में उसने सोचा कि वह उसे उसके घर और स्कूल के बीच चलने वाली सड़क पर वापस ले जाएगी। जब माधव घास के मैदान में खोया हुआ था, उसकी माँ को उसकी चिंता हो रही थी कि वह अपने स्कूल से वापस क्यों नहीं आया।
एक घंटे से अधिक समय तक उसका इंतजार करने के बाद उसने अपने पति को फोन किया और उसे तुरंत घर आने के लिए कहा। घर पहुँचने के बाद पति को पता चला कि माधव अपने स्कूल से वापस नहीं आया है और जाने से पहले उसने अपनी पत्नी से कहा, प्रिय, तुम चिंता मत करो, मैं उसके स्कूल जाऊंगा। शायद वह अभी भी वहीं है। आप घर पर ही रहें, कहीं मेरे जाते ही वह घर न आ जाए। माधव की माँ सड़क पर आंखें गड़ाए खिड़की पर बैठी थी। तभी भारी बारिश होने लगी। बारिश के कारण खराब दृश्यता की स्थिति में कुछ समय बाद उसने दूरी पर किसी को घर की ओर आते देखा। वह बाहर गई और देखा कि वह माधव नहीं, बल्कि एक बूढ़ा, कमजोर आदमी था, जो घर के सामने पेड़ के नीचे रुक गया था। वह आदमी बारिश में भीग गया था और ठंड से कांप रहा था। माधव की माँ उस आदमी के पास आई और बोली, सर, आप घर में क्यों नहीं आते?
मैं।
आपके लिए एक कप गर्म चाय बनाऊंगी। उस आदमी ने उत्तर दिया, मैं इस दयालु प्रस्ताव के लिए आपका धन्यवाद करता हूँ, लेकिन मेरी पत्नी बुखार से बीमार है। मैंने फार्मेसी से उसकी दवा ले ली है। अब मुझे जाना होगा और उसे दवा देनी होगी। वह आदमी जाने ही वाला था कि माधव की माँ ने कहा, एक पल रुको, मैं जल्द ही वापस आऊंगी। वह घर के अंदर गई और लाल छाता लेकर वापस आई और उस आदमी से कहा, कृपया छाता ले लो, इस बारिश में यह आपकी मदद करेगा। पहले तो वह आदमी छाता लेने में अनिच्छुक था, लेकिन जब माधव की माँ ने जोर दिया और कहा कि इससे उसे खुशी मिलेगी, तो उस आदमी ने छाता ले लिया और कहा, मैं आपको और आपके दयालु हृदय का सम्मान करता हूँ। मैं इसे कल अवश्य लौटा दूंगा। माधव जिस पथ पर चल रहा था, वह अंततः एक सड़क में विलीन हो गया। वह उस रास्ते पर ये सोचकर चल रहा था कि अब वह घर पहुंच जाएगा। हालांकि कुछ देर चलने के बाद उसे एहसास हुआ कि यह सड़क सही नहीं है। इस समय वह थका हुआ और खोया हुआ महसूस कर रहा था।
बारिश में भीगकर वह ठंड से कांपने लगा था। उसने चारों ओर देखा और एक आदमी को लाल छाते के साथ अपने घर की ओर जाते देखा। छाते पर अपनी माँ द्वारा की गई कढ़ाई देखकर माधव दौड़ा और इससे पहले कि वह आदमी अपने घर में प्रवेश करता, उसने कहा, सर, मुझे ये कहने के लिए क्षमा करें कि यह छाता आपका नहीं है। उस आदमी ने तुरंत उत्तर दिया, तुम सही हो। मुझे आश्चर्य है कि तुमको कैसे पता चला कि यह छाता मेरा नहीं है। माधव ने उत्तर दिया, शायद आपने ध्यान नहीं दिया। इस पर मेरी माँ द्वारा हाथ से कढ़ाई का किया एक संदेश है। अच्छा करोगे तो अच्छा पाओगे। आदमी ने कहा, मैंने संदेश देखा है। अच्छा करोगे तो अच्छा पाओगे। यह एक महान संदेश है। जिस खूबसूरत महिला ने इसको लिखा है, मैं उनको कुछ समय पहले मिला था। अब मैं उनके बेटे से मिलकर खुश हूँ। चलो घर में चलते हैं। मैं बताऊंगा कि यह छाता मेरे पास कैसे आया, और वे घर के अंदर चले गए। माधव ने उस आदमी की पत्नी का, जो बिस्तर पर लेटी हुई थी, बड़े आदर के साथ सम्मान किया, और वे बोली, बारिश में इतना कैसे भीग गए हो बेटा? माधव ने उसे बताया कि वह घर का रास्ता भूल गया है। वे बोली, चिंता मत करो बेटा, मेरे पति तुम्हें तुम्हारे घर ले जाएंगे। अभी तुम्हें अपनी गीली जैकेट उतारनी होगी और सूखी जैकेट पहननी होगी। आदमी ने अपनी पत्नी से कहा, तुम चिंता मत करो, तुम्हें दवा देने के बाद मैं उसका ख्याल रखूंगा। वह आदमी रसोई में गया और हाथ में एक गिलास पानी और दो गोलियां लेकर लौटा। पत्नी को दवा देने के बाद वह रसोई के बगल वाले कमरे में गया और जैकेट लेकर वापस आया। उसने माधव से कहा, वॉशरूम में जाओ, अपने आप को सुखाओ और इसे पहन लो। मैं एक छोटा आदमी हूँ। मुझे विश्वास है कि ये तुमको आ जाएगी। माधव ने उस आदमी को धन्यवाद दिया और जैकेट लेकर वॉशरूम चला गया। और कुछ देर बाद उस आदमी की जैकेट पहनकर वापस आ गया।
थोड़ी देर बाद वह आदमी रसोई में गया और कुछ देर बाद गर्म दूध का गिलास लेकर वापस आया। उसने माधव को कहा, पी लो बेटा, ये तुम्हें गर्माहट देगा। माधव द्वारा दूध पीने के बाद उस आदमी ने माधव को पूरी कहानी बताई कि वह उसकी माँ से कैसे मिला और बारिश में छाता देने के लिए उसकी माँ की सराहना की। बारिश पूरी तरह से रुक गई थी और दवा लेने के बाद उस आदमी की पत्नी भी बेहतर महसूस कर रही थी। उस आदमी ने अपनी पत्नी से कहा, मुझे खुशी है कि तुम बेहतर महसूस कर रही हो। माधव के माता पिता को उसकी चिंता हो रही होगी। मुझे भी उनके बेटे को घर लाकर उन्हें खुश करना चाहिए। उस आदमी ने छाता और माधव की गीली जैकेट उठाई। माधव ने उसकी पत्नी को धन्यवाद दिया और वे चले गए। घर जाते समय माधव ने उसे तितलियों के पीछे दौड़ने और फिर खो जाने की पूर्ण कहानी सुनाई। आदमी ने कहा, तितलियाँ सुंदर होती हैं। हर बच्चा उनके पीछे दौड़ना और उनके साथ खेलना पसंद करता है। लेकिन किसी को उनसे इतना मोहित नहीं होना चाहिए कि वे अपना रास्ता भटक जाएँ और अपने माता-पिता के लिए बड़ी चिंता का कारण बने। माधव ने नम्रतापूर्वक उत्तर दिया, श्रीमान, मैं आपसे वादा करता हूँ, मैं दोबारा ये गलती नहीं दोहराऊँगा। थोड़ी देर बाद खिड़की पर बैठी माधव की माँ माधव को उस आदमी के साथ जिसको उसने छाता दिया था, घर आते देखकर खुशी से भर गई। वह दौड़कर अपने बेटे से लिपट गई। उसकी आँखों में आँसू आ गए। फिर उसने उस आदमी को धन्यवाद दिया और उससे कहा, आपने हमारे बेटे को घर लाकर हमारे साथ बहुत अच्छा काम किया है। मुझे नहीं पता कि मैं आपको कैसे धन्यवाद दूँ। इसके पिता अभी भी कहीं न कहीं इसकी तलाश कर रहे हैं। उस आदमी ने नम्र मुस्कान के साथ कहा, आप बिना किसी कारण मुझे धन्यवाद दे रहे हैं। सबसे पहले आपने मुझे बारिश से बचाने के लिए छाता देकर मेरा भला किया।
दूसरे, आपने छाते पर अच्छा करोगे तो अच्छा पाओगे का महान संदेश उकेरा था। यदि तुमने ये दो अच्छे काम नहीं किए होते तो माधव कभी मेरे पास नहीं आता और मैं इसे कभी घर नहीं लाता। माधव की माँ ने उस आदमी को घर में प्रवेश करने के लिए आमंत्रित किया। उस आदमी ने छाता एक कुर्सी के पास रखा और माधव की गीली जैकेट उसकी माँ को दी और कहा, माधव बारिश में बहुत भीग गया था। माधव को सुंदर जैकेट पहने देखकर उसकी माँ ने पूछा, तुम्हें इतनी अच्छी जैकेट कहाँ से मिली? उस आदमी ने उत्तर दिया, यह इसे मेरी और मेरी पत्नी की ओर से एक उपहार है। माधव की माँ रसोई में गई और कुछ देर बाद उस आदमी के लिए एक कप गर्म चाय और माधव के लिए एक गिलास दूध लेकर लौटी। उसने उस आदमी को चाय दी और माधव को दूध। चाय पीने के बाद उस आदमी ने माधव की माँ को धन्यवाद दिया और जाने का फैसला किया। जैसे ही वह दरवाजे तक गया, माधव की माँ लिविंग रूम की ओर भागी और छाता लेकर वापस आए और बोली, आप अपना छाता भूल रहे हो। उस आदमी ने उत्तर दिया, ये छाता आपका है, मेरा नहीं। माधव की माँ ने मुस्कुराते हुए कहा, आपको देने से पहले यह मेरा छाता था, अब यह आपका है, मेरा नहीं। उस आदमी ने छाता लिया और बड़े आदर से कहा, यह मेरे जीवन में पहली बार है कि मैं इतनी शालीनता और नैतिकता वाली एक महान महिला से मिला हूँ। कभी कभी अपने पति और माधव के साथ हमसे मिलने अवश्य आएं। इससे मुझे और मेरी पत्नी को बहुत खुशी होगी। उस आदमी ने अलविदा कहा और चल दिया।